Study daily current affair की सीरीज में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे 10 फरवरी 2022 के Himachal Pradesh राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय Current Affairs के बारे में। पहला प्रश्न है, मानव तस्करी को रोकने के लिए किसके द्वारा राष्ट्रव्यापी ऑपरेशन आहट शुरू किया गया है? इस ऑपरेशन को शुरू किया गया है रेलवे सुरक्षा बल के द्वारा। भारतीय रेलवे की स्थापना 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन को हुई थी। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है। सारे फैक्ट आप याद रखिएगा। यह प्रश्न आपका लाइट सर्विसेज की परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। बी आर चोपड़ा की महाभारत टीवी सीरीज के किस कलाकार का चौहत्तर वर्ष की आयु में निधन हो गया? भीम प्रवीण कुमार सोबती का निधन हो गया। काफी बहुचर्चित कलाकार रहे हैं यदि आप महाभारत सीरियल की बात करें। भारत ने हाल ही में किस ब्लॉक के साथ नवीकरणीय ऊर्जा पर एक उच्च स्तरीय सम्मेलन आयोजित किया है? तो आसियन इस प्रश्न का सही उत्तर है। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन ने पैट्रियट मिसाइलों के लिए किस देश के साथ समर्थन समझौते को मंजूरी दी है? Taiwan is the right answer. Kanchhod उत्सव किस भारतीय राज्य या केंद्र शासित प्रदेश से संबंधित है? तो ये है जम्मू एंड कश्मीर से। आपको ज्ञात होगा जम्मू कश्मीर पहले एक भारत का एक पूर्ण राज्य था, लेकिन वर्ष 2019 में जम्मू कश्मीर और लद्दाख को दो भागों में विभाजित किया गया है और 370 जैसी धारा को भी वहां से समाप्त कर दिया गया है। तो आप याद रखिएगा, कंछोड़ उत्सव जम्मू और कश्मीर राज्य से संबंधित है। कौन सा देश कोविड नाइन्टीन के खिलाफ डीएनए वैक्सीन लगाने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है? तो भारत। भारत इस प्रश्न का सही उत्तर है। भारत कोविड नाइन्टीन के खिलाफ डीएनए वैक्सीन लगाने वाला दुनिया का पहला देश बन चुका है। सुरंगा लकमल ने क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की है। इनका संबंध किस देश से है? Sri Lanka is the right answer. नियमित रूप से आप पढ़ते रहिए, निश्चित तौर पे आपको Himachal Pradesh में सरकारी नौकरी मिल सकती है, क्योंकि इस बरस Himachal Pradesh में बहुत से डिपार्टमेंट्स में रेगुलरली रिक्रूटमेंट हो रही है। एच एस अलाइड नायब तहसीलदार के लिए भी Himachal Pradesh में आपको रिक्रूटमेंट देखने को मिलेगी। नायब तहसीलदार की एडवर्टीजमेंट आउट हो चुकी है। किसी भी एग्जामिनेशन के स्तर को समझने के लिए उस परीक्षा के पिछले पाँच या दस वर्षों के ओल्ड क्वेश्चन पेपर जरूर पढ़िएगा। तो आप अपनी स्क्रीन पर जिस किताब को देख रहे हैं, इस किताब में ओल्ड क्वेश्चन पेपर आपको डिस्क्रिप्शन के साथ में मिलेंगे। Himachal Pradesh के Current Affairs में पहला प्रश्न है, धर्मशाला क्रिकेट स्टेडियम में पहला एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैच 27 जनवरी 2013 को किन दो देशों के बीच खेला गया था? तो ये भारत और इंग्लैंड के बीच में खेला गया था। साथ में आपको याद रखना है, 16 अक्टूबर 2016 को आखिरी एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैच भारत न्यूजीलैंड के बीच आयोजित हुआ था। इससे पहले 2 अक्टूबर 2015 को भारत दक्षिण अफ्रीका के बीच टी ट्वेंटी मैच खेला गया था। 18 मार्च 2016 को न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का मैच भी खेला जा चुका है।
देखिए, ये आपने बहुत ही महत्वपूर्ण करंट इस तरह के फैक्ट होते हैं, क्योंकि इस स्टेडियम से कोई ना कोई प्रश्न आपको किसी न किसी एग्जाम में देखने को जरूर मिल रहा होगा। इसी के साथ में एक चीज़ यहाँ पे और ऐड कर दें, वर्ष 2003 में 22,500 दर्शकों के बैठने के लिए बने स्टेडियम को बनाने में Himachal Pradesh के युवा मंत्री केंद्रीय अनुराग ठाकुर का विशेष योगदान रहा है। ये चीज़ भी आप याद रखिएगा। देखिए, यदि आपको जब Himachal Pradesh का टूरिज्म रिप्रेजेंट करना हो या आपको Himachal Pradesh की कुछ विशेष चीज़ों के बारे में बात करनी हो, देखिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर का क्रिकेट ग्राउंड हिमाचल जैसे पहाड़ी क्षेत्र में होना है बहुत बड़ी बात है। इसके सारे के सारे फैक्ट आपके लिए आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Himachal Pradesh गौण खनिज रियासत रियायत और खनिज अवैध खनन उसके परिवहन एवं भंडारण का निवारण नियम 2015 में संशोधन को स्वीकृति प्रदान करने की अनुमति कब दी गई? 9 फरवरी 2022 को ये अनुमति दी गई है कैबिनेट मीटिंग में। ये आपने फैक्ट याद रखना है। आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि Himachal Pradesh गौण खनिज और जो अवैध खनन उसके परिवहन एवं भंडारण का निर्माण के जो नियम है वो किस वर्ष बनाए गए थे, तो आप इसका उत्तर करेंगे वर्ष 2015। किस प्रतिष्ठित चैनल के शो हुनरबाज में हिमाचल पुलिस के आर्केस्ट्रा बैंड ने उत्कृष्ट प्रदर्शन किया है? तो कलर्स चैनल पे देखिए हुनरबाज शो का आयोजन किया जाता है, काफ़ी बहुचर्चित एक कार्यक्रम रहता है और Himachal Pradesh की पुलिस ने यहाँ पे एक बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस दिया है। पूरे देश में आजकल की डेट में Himachal Pradesh की इस परफॉर्मेंस की चर्चा है, तो आपके लिए जानना बहुत ही जरूरी जरूरी है। यदि आप एच एस अलाइड और नायब तहसीलदार की परीक्षाओं के ओल्ड क्वेश्चन पेपर देखेंगे तो वहाँ पे आपको इस तरह के प्रश्न जरूर देखने को मिलेंगे। उत्तराखंड के औली में आयोजित राष्ट्रीय स्कीइंग चैंपियन में चैंपियनशिप में Himachal Pradesh की किस महिला स्कीइंग खिलाड़ी ने गोल्ड मेडल जीता है? तो आंचल ठाकुर इनका नाम है और मनाली से इनका संबंध है। आपने माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के संबोधन में भी इनका नाम सुना होगा और जो मनाली है जिला कुल्लू के अंतर्गत ये आता है, ये फैक्ट भी आपको याद रखने हैं। आप अपनी स्क्रीन पे एक वेबसाइट देख रहे हैं W W W dot Ela study co dot in. इस वेबसाइट पे जाइएगा और अपने लिए कुछ उत्कृष्ट किताबों का एक पैकेज बनाइए, क्योंकि ज़िंदगी में आपके अच्छे दोस्त और अच्छी किताबें ही आपके काम आएगी। तो अच्छी किताबों की श्रेणी में इला स्टडी इला स्टडी टीम की किताबें स्टेप आपके साथ है। इस यदि आप कोचिंग के ऊपर हज़ारों या लाखों रुपए खर्च करने की सोचते हैं या सोच रहे हैं या आपने सोच खर्च कर दी है, तब भी हम आपको सुजेस्ट करना चाहते हैं कि हज़ारों रुपए या लाखों रुपए खर्च करने से अच्छा है अपने पास अच्छी किताबों का संग्रह रखिए, कुछ पैसा अपनी किताबों के ऊपर जरूर इन्वेस्ट कीजिए और नियमित रूप से उन किताबों को बार बार पढ़िए। आपको घर बैठे सेल्फ स्टडी के माध्यम से भी सफलता मिल सकती है। Thank you very much. Keep watching Ela Study YouTube channel.